Hello and welcome to our YouTube channel Asanenglishwithtk. मैंने अक्सर ये देखा है कि कई स्टूडेंट्स ये समझ नहीं पाते कि किसी भी सेंटेंस में यूज़ हुए सारे वर्ड्स कौन से पार्ट्स ऑफ स्पीच में होते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह है कि उन्हें ये समझ नहीं आता कि इन सेंटेंसेस में यूज़ हुए वर्ड्स सेंटेंस में कैसे फंक्शन करता है, उनका क्या काम होता है। क्योंकि कई बार कई ऐसे वर्ड्स होते हैं जो अलग-अलग सेंटेंसेस में अलग-अलग तरीके से काम करता है और इस सिचुएशन में ये सारे वर्ड्स अलग-अलग पार्ट्स ऑफ स्पीच कहलाते हैं। जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बताऊं, this is my pen, this pen is mine. यहाँ एक वर्ड है दिस जो दोनों सेंटेंसेस में यूज़ हुआ है, बट ये वर्ड इन दोनों सेंटेंसेस में अलग-अलग तरीके से फंक्शन कर रहा है। इन दोनों सेंटेंसेस में इनका काम बिल्कुल अलग है और इसीलिए दिस दोनों सेंटेंसेस में अलग-अलग पार्ट्स ऑफ स्पीच है। एक में ये Demonstrative pronoun है तो एक में ये Demonstrative adjective है। ऐसे ही अगर किसी भी सेंटेंस में यूज़ हुए सारे वर्ड्स का फंक्शन को अगर हम जान पाते हैं तो हमें ये आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वो वर्ड कौन से पार्ट्स ऑफ स्पीच से आते हैं। तो चलिए आज एक ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, Demonstrative adjective के बारे में। और साथ ही साथ हम लोग ये जानेंगे कि क्या फ़र्क होता है demonstrative adjective and demonstrative pronoun में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाली है, वीडियो को पूरे एंड तक देखिए ताकि कहीं भी कोई आपका कन्फ्यूज़न ना हो पाए, पूरे टॉपिक को आप अच्छे से समझ पाएँ। तो टॉपिक को शुरू करने से पहले चलिए हम लोग जल्दी से जान लेते हैं कि प्रोनाउन होते क्या हैं। वैसे प्रोनाउन के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ जाके वीडियो को देख सकते हैं। प्रोनाउन नाउन का सब्सटीट्यूट है, नाउन के बदले में यूज होने वाले वर्ड को प्रोनाउन कहते हैं। जैसे this is Ram, he is very good boy. यह राम है, वह एक बहुत अच्छा लड़का है। यहाँ वह ही एक प्रोनाउन वर्ड है जो राम के लिए यूज हुआ है। राम एक नाउन वर्ड है, राम के लिए वह यूज हुआ, इसलिए ही एक प्रोनाउन वर्ड है। यही होता है प्रोनाउन। तो चलिए हम लोग जानते हैं Demonstrative pronoun के बारे में। What is demonstrative pronoun? It points out things, ideas and topics. Demonstrative pronoun संकेत करता है, इशारा करता है। डेमोन्स्ट्रेटिव वर्ड ही बना हुआ है डेमोन्स्ट्रेट वर्ड से। डेमोन्स्ट्रेट मतलब होता है प्रदर्शन करना, दिखाना, इशारा करना। ओके, तो ये पॉइंट आउट करता है किस किस के बारे में? चीज़ों के बारे में। चीज़ों में कोई सामान या व्यक्ति दोनों हो सकते हैं। आइडियाज़ कोई विचार के बारे में या टॉपिक किसी विषय के बारे में। तो जब हम इन सारी चीज़ों के बारे में इशारा करें, किसी की तरफ संकेत करें, तो वो जो वर्ड है जिससे हम लोग संकेत कर रहे हैं, इशारा कर रहे हैं, वही वर्ड Demonstrative pronoun कहलाता है। टोटल Demonstrative pronoun चार होते हैं, this, that, this, those.
This, that, this, those हमारा Demonstrative pronoun है, क्योंकि इन सारे वर्ड्स का इस्तेमाल इशारा करने के लिए, किसी की ओर संकेत करने के लिए हम लोग करते हैं। आइए एग्जाम्पल से समझते हैं। There are five pens on the table, this is my pen. मेज पर पांच कलमें हैं, यह मेरी कलम है। यहाँ जो this word है ये Demonstrative pronoun है। क्यों? क्योंकि ये Noun pens के बदले यूज हुआ है। इन पांच पेन में से कोई एक पेन है जो मेरा है और उसी की ओर पॉइंट आउट करके, इशारा करके मैं बता रहा हूँ कि यह मेरा पेन है। तो this इन पांच पेन में से एक पेन के लिए यूज हुआ है, जो पेन एक Noun वर्ड है, और इसीलिए ये दिस जो है एक प्रोनाउन वर्ड है। ओके, कौन सा प्रोनाउन है? Demonstrative pronoun. नेक्स्ट है हमारा there are fifty students in my class, that is Ram. मेरी कक्षा में पचास विद्यार्थी हैं, वह राम है। ओके, तो टोटल फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं हमारे पास। इन फिफ्टी स्टूडेंट्स में एक स्टूडेंट की तरफ हमने इशारा करके ये बताया कि वह राम है। स्टूडेंट के बदले जो मैं वह यूज़ किया जो राम है, इसीलिए ये that word जो है वो एक Demonstrative pronoun है, क्योंकि इन्हीं में से एक स्टूडेंट जो राम है, जो एक Noun वर्ड है, उसी के लिए that use किया मैंने, उसकी तरफ इशारा करते हुए कि इन पचास स्टूडेंट्स में थे यह स्टूडेंट राम है, इसीलिए that word एक Demonstrative pronoun है। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है here are five books on the table, I took this yesterday from my school library. यहाँ मेज पर पांच किताबें हैं, मैं इन सबको कल अपने स्कूल लाइब्रेरी से लाया। ओके, तो यहाँ these word जो है ये सब, ये वर्ड एक Demonstrative pronoun है। किसके लिए यूज हुआ है? बुक्स के लिए, इन पांच किताबों के लिए यूज हुआ है ये सबको। मैंने इन सबको जो है वो कल अपने स्कूल लाइब्रेरी से लाया। तो ये this word एक Demonstrative pronoun है। नेक्स्ट है हमारा I am talking about Rudra, Ram and Arsi, those are brilliant student of the class. मैं रुद्र, राम और आरसी के बारे में बात कर रहा हूँ, वे लोग कक्षा के तेज विद्यार्थी हैं। तो यहाँ those word जो है वो एक Demonstrative pronoun है जो यूज हुआ है इन तीनों स्टूडेंट्स के लिए, रुद्र, राम एंड आरसी के लिए। तो those word एक Demonstrative pronoun है, इन तीनों Noun वर्ड के लिए यूज हुआ है। ओके, तो ये दोज एक Demonstrative pronoun है। नेक्स्ट है हमारा I am thinking about quitting my job, this is not good idea. मैं अपने जॉब छोड़ने के बारे में सोच रहा हूँ, यह एक अच्छा विचार नहीं है। यहाँ this again एक Demonstrative pronoun है क्योंकि जॉब वर्ड जो कि एक Noun वर्ड है इसके लिए यूज हुआ है।
कौन सा एक अच्छा विचार नहीं है? जॉब को छोड़ना। तो जॉब वर्ड जो है एक Noun वर्ड है, इसी के सब्सटीट्यूट के लिए हम लोग this use किए हैं और इसीलिए दिस एक Demonstrative pronoun है। चलिए आगे हम लोग जानते हैं कि क्या फ़र्क होता है Demonstrative adjective और Demonstrative pronoun में। Welcome back. तो चलिए जानते हैं demonstrative pronoun and demonstrative adjective में क्या डिफरेंस है। This, that, these, those, इन चारों वर्ड्स को demonstrative adjective and demonstrative pronoun दोनों कहते हैं, बस डिफरेंस क्या है वो जानते हैं। Demonstrative pronoun substitute of noun. Demonstrative pronoun जो है वो Noun के बदले में इस्तेमाल होता है, जबकि demonstrative adjective modifiers of noun, मतलब Noun को विशेषता बताता है। पहला डिफरेंस है कि Noun के बदले इस्तेमाल होता है Demonstrative pronoun, दूसरा Demonstrative adjective Noun की विशेषता बताता है। दूसरा डिफरेंस है demonstrative pronoun always followed by verb. Demonstrative pronoun के तुरंत बाद हमेशा वर्ब आता है, जबकि demonstrative adjective followed by noun. Demonstrative adjective के तुरंत बाद Noun आता है। ये दो बेसिक डिफरेंस है। आइए एग्जाम्पल से अच्छे से समझते हैं। This is my car, यह मेरी कार है। This car is mine, यह कार मेरी है। दोनों में क्या डिफरेंस है? यहाँ भी दिस, यहाँ भी दिस. बेसिक डिफरेंस देखिए, दिस के तुरंत बाद वर्ब वर्ड आया हुआ है, जैसा कि मैंने बताया था कि तुरंत बाद इसका वर्ब आता है, जबकि इस दिस के बाद तुरंत Noun वर्ड आया हुआ है। यहाँ वर्ब वर्ड है, यहाँ Noun वर्ड है। यही दोनों का बेसिक डिफरेंस है। हमेशा प्रोनाउन यानी Demonstrative pronoun के तुरंत बाद वर्ब आएगा, जबकि Demonstrative adjective के तुरंत बाद जो है वो हमेशा Noun आएगा, क्योंकि वो मॉडिफाई करता है Noun को। इसलिए दिस यहाँ Demonstrative pronoun और सेकंड सेंटेंस में दिस Demonstrative adjective है। चलिए अगला सेंटेंस को देखते हैं। What is that, वह क्या है। What is that thing, वह चीज़ क्या है। अगेन यहाँ देखिए दैट और यहाँ दैट, फर्क क्या है? इस दैट में तुरंत वर्ब के पास यूज हुआ है, जबकि इस दैट के तुरंत बाद हमारा Noun आया हुआ है। इसलिए ये that adjective है, Demonstrative adjective, जबकि ये दैट एक ऑब्जेक्ट के जगह पे यूज हुआ है, वर्ब के तुरंत बाद है, इसीलिए ये Demonstrative pronoun है। अगला सेंटेंस है हमारा these are beautiful, ये सब खूबसूरत हैं। These flowers are beautiful, ये सब फूल खूबसूरत हैं। दोनों में डिफरेंस क्या है? दिस के तुरंत बाद वर्ब आया हुआ है, जबकि यहाँ दिस के तुरंत बाद Noun वर्ड आया हुआ है। इसलिए ऊपर वाला दिस Demonstrative pronoun है, जबकि नीचे वाला दिस Demonstrative adjective है, क्योंकि Noun के तुरंत बाद आया हुआ है, इसे क्वालिफाई कर रहा है। अगला सेंटेंसेस में देखते हैं दोज आर योर पेंटिंग्स, वे सब तुम्हारी पेंटिंग्स हैं। Those paintings are not mine, वे सब हमारी पेंटिंग्स नहीं है। यहाँ अगेन देखिए दोज के तुरंत बाद वर्ब यूज हुआ है, इसलिए those demonstrative pronoun है, जबकि निचला सेंटेंस में दोज के तुरंत बाद नाउन यूज हुआ है, इसलिए दोज यहाँ Demonstrative adjective है। तो ये बेसिक डिफरेंस होता है demonstrative pronoun and demonstrative adjective में। हमेशा याद रखें, Demonstrative pronoun Noun के जैसा फंक्शन करता है, तुरंत इसके बाद वर्ब आता है, जबकि Demonstrative adjective एक मॉडिफायर्स होते हैं, विशेषता बतलाने वाले शब्द होते हैं और ये हमेशा Noun को क्वालिफाई करता है, इसलिए इसके तुरंत बाद Noun आता है। चलिए अब हम लोग जानते हैं कि this, that, these, those को यूज हम लोग कैसे करते हैं, किस सेंस में करते हैं। ओके, तो चलिए जानते हैं हम लोग this, that, these, those का यूज हम लोग कैसे करते हैं। दिस और दीज, इन दोनों का इस्तेमाल हम नज़दीक के चीज़ों के लिए करते हैं। जैसे this is my ring, यह मेरी अंगूठी है। यहाँ अंगूठी की ओर इशारा करते हुए मैं कह रहा हूँ कि ये मेरी अंगूठी है और वो मेरे पास है, मेरे नज़दीक है, इसीलिए मैंने यहाँ दिस का यूज़ किया है, क्योंकि इसका यूज़ पास के चीज़ों या वस्तुओं के लिए करते हैं हम लोग। These are workers, ये सब वर्कर्स हैं, काम करने वाले हैं, वे भी मेरे करीब हैं, इसीलिए उनके तरफ इशारा करते हुए मैं कह रहा हूँ कि ये सब वर्कर्स हैं, इसीलिए these word यहाँ जो है वो नज़दीक सूचक वर्ड के लिए किया गया है। This singular number के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, these plural number के लिए यूज़ करते हैं। दीज का प्लूरल है these. Okay, तो इस तरह से दिस और दीज नज़दीक के चीज़ों या वस्तुओं के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं, जबकि ठीक इसका उल्टा दैट और दोज दूर के चीज़ों या वस्तुओं के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। Like that is your ring, वह तुम्हारी अंगूठी है। यहाँ वो अंगूठी तुम्हारी है जो मुझसे काफ़ी दूर है और इसीलिए उसे पॉइंट आउट करते हुए, उसके तरफ इशारा करते हुए मैं कह रहा हूँ कि वह अंगूठी तुम्हारी है। ओके, इसीलिए यहाँ जो वर्ड है हम लोग दूर के चीज़ों के लिए यूज़ किए हुए हैं दैट यहाँ Demonstrative pronoun के रूप में। Those are scientist, वे सब वैज्ञानिक हैं जो काफ़ी दूर है, मैं उनकी तरफ इशारा करते हुए कह रहा हूँ कि वे सब वैज्ञानिक हैं, इसीलिए यहाँ दोज जो है वो प्लूरल नंबर, that के प्लूरल नंबर, चूँकि बहुत सारे साइंटिस्ट हैं इसीलिए हम दोज का यूज़ किए हैं जो कि एक Demonstrative pronoun है। तो इस तरह हम लोग this these का इस्तेमाल नज़दीक सूचक व्यक्ति या वस्तु के लिए करते हैं, जबकि दूर के व्यक्ति या वस्तु को पॉइंट आउट करने के लिए हम लोग दैट और दोज का इस्तेमाल करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर वीडियो पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें। जल्द ही हमारी मुलाकात होगी एक नए वीडियो लेक्चर के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।